अगर आपको इन तीनों कोर्स में एडमिशन लेना है तो लैंग्वेज के साथ आपके मैथ्स के मार्क्स, जो आपके पास मैथ्स सब्जेक्ट है उसके मार्क्स भी काउंट होंगे, प्लस जनरल टेस्ट जो कैटेगरी सी में है, यानी यहां पर आती है ना आपकी रीजनिंग आती है, आठवीं क्लास तक का मैथ्स है, जनरल नॉलेज है, वो सब इसमें आता है। तो इन तीनों के मार्क्स का कॉम्बिनेशन बनेगा। अगर आपको इको ऑनर्स में एडमिशन लेना है तो लैंग्वेज के साथ मैथ्स होना जरूरी है, फिर प्लस आपके दो डोमेन सब्जेक्ट के मार्क्स देखे जाएंगे, दो डोमेन सब्जेक्ट ध्यान रखना। भगत सिंह कॉलेज है, उसके साथ में एक कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज है, बहुत अच्छा कॉलेज है। बीए वोकेशनल स्टडीज कराई जाती है, वोकेशनल के बहुत सारे कोर्स कराए जाते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, मार्केटिंग मैनेजमेंट में, टूरिज्म के अंदर बहुत सारे, मतलब बहुत अच्छा लगता है लिटरली स्टूडेंट्स, ह्यूमैनिटीज वाले हो चाहे कॉमर्स वाले हो चाहे साइंस वाले हो। तो गाइस हमारे प्यारे देश भारत की सबसे चहीती और पॉपुलर यूनिवर्सिटी दिल्ली यूनिवर्सिटी ने भी अपने अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एडमिशन लेने की प्रक्रिया को रिवील कर दिया है। हर एक स्टूडेंट को अब पता होना चाहिए अगर वो डीयू के अंदर एडमिशन लेना चाहता है तो उसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। यानी अभी तक सारे बच्चे जानते हैं कि CUET का एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद वो इंडिया की सारी, लगभग सारी यूनिवर्सिटी के अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। बात तो ठीक है, लेकिन दोस्तों कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें आपको जाननी है। देखो डीयू यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी में मोर देन 75 कॉलेजेस हैं, बहुत पॉपुलर पॉपुलर कॉलेजेस हैं, सस्ती फीस में यहां काम हो जाता है, बढ़िया लेवल की प्लेसमेंट होती है, बंदे अच्छा पैसा कमाते हैं। बच्चों को यहां पर एडमिशन लेने की ख्वाहिश रहती है कि हाँ भाई मेरे को डीयू में एडमिशन मिल जाए, डीयू में एडमिशन मिल जाए। तो DU one of the popular university है। इसके अलावा हाँ बीएचयू भी है, जामिया मिलिया इस्लामिया भी है, जेएनयू भी है और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं। उनका जैसे जैसे एडमिशन प्रोसेस का फॉर्मूला या फिर तरीका पता लगता जाएगा हम आपको इसी चैनल पे बताते रहेंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखो, आपको किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है ना तो उसके लिए पहली बात तो CUET का फॉर्म भरना जरूरी है। दूसरी बात, हर एक यूनिवर्सिटी अपना काउंसलिंग फॉर्म लॉन्च करती है। डीयू के काउंसलिंग फॉर्म को सीएसईएस बोलते हैं। तो जब CUET का रिजल्ट आ जाएगा उसके आसपास डीयू भी अपना काउंसलिंग फॉर्म लॉन्च करेगी। तो जब लॉन्च करेंगे हम आपको बता देंगे, वो फॉर्म भी भरना जरूरी होगा। तो ध्यान रखना दो बार फॉर्म भरने हैं। और जब आप CUET का फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो उसके अंदर उस यूनिवर्सिटी का नाम जरूर भर देना जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हो, यानी आपको ऑप्शन मिलेगा तो डीयू यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी का नाम जरूर भर देना। डीयू में एडमिशन लेना है तो बेसिकली तीन तरीके होते हैं। कुछ बच्चे एसओएल यानी स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं, वो once in a week class होती है, हफ्ते में एक बार क्लास होती है, कॉरेस्पॉन्डेंस उसको बोलते हैं बेसिकली, और उसमें ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स मैटर करते हैं, CUET का कोई रोल नहीं है। दूसरा एक एनसी वेब तरीका होता है, non collegiate women education board होता है, यहाँ पर लड़कियों के लिए कॉलेज होता है, सिर्फ सैटरडे संडे क्लासेस होती हैं, इसमें एडमिशन लेना है तो ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स मैटर करते हैं। तो एसओएल और ये एनसी वेब जो लड़कियों वाला है, इसके लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं है अभी। अभी जो मैं आपको बता रहा हूं रेगुलर कॉलेज के बच्चों के लिए बता रहा हूं, जो बारहवीं के बाद रेगुलर कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो एक मोटी मोटी बात के साथ शुरू करूंगा, बाद में सारी एडमिशन प्रक्रिया का बखान करूंगा। देखो डीयू के कॉमर्स वालों के लिए जो टॉप हॉट कोर्स होते हैं ना, बेसिकली एक बीकॉम ऑनर्स है, इकोनॉमिक्स ऑनर्स है, और फिर ये बीएमएस, बीबीई और बीबीए जिसको बोलते हैं bachelor of business administration in finance and investment analysis.
तो ये टॉप क्वालिटी कोर्सेज हैं जो मुझे लगते हैं पर्सनल लेवल पे, लेकिन हर एक बच्चा जानता है कि इन कोर्सेज में एडमिशन ले लिया और यहां से पास हो गए तो बढ़िया लेवल का पैकेज लगेगा, लाइफ सेट हो जाएगी। देखो दोस्तों, अगर आपको बीकॉम ऑनर्स में एडमिशन लेना है तो आपको लैंग्वेज का टेस्ट देना ही होगा। अगर इको ऑनर्स में लेना है तो भी लैंग्वेज का टेस्ट देना ही होगा। अगर इनमें से किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना है तो भी लैंग्वेज का टेस्ट देना ही होगा। यानी लगभग डीयू के जितने भी कोर्सेज हैं इन सबको मिला के, इन सबको हटा के सबके लिए लैंग्वेज का टेस्ट देना जरूरी है। CUET में तीन कैटेगरी बना रखी है ना, कैटेगरी वन लैंग्वेज वाली है, कैटेगरी बी डोमेन सब्जेक्ट की है, कैटेगरी सी जनरल टेस्ट की है, ठीक है। अब अगर आपको इन तीनों कोर्स में एडमिशन लेना है तो लैंग्वेज के साथ आपके मैथ्स के मार्क्स, जो आपके पास मैथ्स सब्जेक्ट है उसके मार्क्स भी काउंट होंगे, प्लस आपके पास जो आपने डोमेन सब्जेक्ट पढ़ा है अपनी ट्वेल्थ क्लास के अंदर उसके मार्क्स काउंट होंगे। यानी देखना जरा कि डोमेन सब्जेक्ट, सॉरी डोमेन कह रहा हूं, यहां पर जनरल टेस्ट के मार्क्स काउंट होंगे। रब कर देता हूं इसको मैं, भाई काम की बात है जो तुम्हें सुननी है। वापस आ जाते हैं एक बार राजा, ये ये हाँ जी, यही तो तुम्हारा एडमिशन कराएगी, ध्यान रखना। यानी यहां पर जनरल टेस्ट जो कैटेगरी सी में है, यानी यहां पर आती है ना आपकी रीजनिंग आती है, आठवीं क्लास तक का मैथ्स है, जनरल नॉलेज है, वो सब इसमें आता है। तो इन तीनों के मार्क्स का कॉम्बिनेशन बनेगा और डीयू के कॉलेजेस जो ये कोर्स ऑफर करा रहे हैं वो अपनी कट ऑफ निकालेंगे। जिस बच्चे के ज्यादा नंबर आएंगे इन तीनों में मिला के, उस बच्चे को एडमिशन जल्दी जल्दी ऑफर होते रहेंगे, है ना। लिमिटेड सीट्स होती हैं, उस हिसाब से होगा। अगर आपको इको ऑनर्स में एडमिशन लेना है तो लैंग्वेज के साथ मैथ्स होना जरूरी है, फिर प्लस आपके दो डोमेन सब्जेक्ट के मार्क्स देखे जाएंगे, दो डोमेन सब्जेक्ट ध्यान रखना, ठीक है। अब इसमें इकोनॉमिक्स हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी ह्यूमैनिटीज वाला, साइंस वाला या कॉमर्स वाला कोई भी इकोनॉमिक्स ऑनर्स में एडमिशन ले सकता है, बस मैथ्स होना चाहिए उसके पास ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है। अब बीकॉम ऑनर्स की बात कर लो तो बीकॉम ऑनर्स में एडमिशन लेना है तो आपके पास मैथ्स होना चाहिए। जिस बच्चे के पास मैथ्स नहीं है उसके पास अकाउंट चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर प्लस दो डोमेन सब्जेक्ट होने चाहिए आपके पास। अब यहां पर एक मेन रिक्वायरमेंट आपको बता देता हूं, अगर आपके पास लैंग्वेज भी है, मैथ्स भी है, तो अकाउंट्स के नंबर अगर आप लगाना चाहते हो तो बिल्कुल लगेंगे, डोमेन सब्जेक्ट की कैटेगरी में आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यानी दो, एक, तीन और एक चार, चार सब्जेक्ट के नंबर काउंट होंगे बीकॉम ऑनर्स में, इकोनॉमिक्स ऑनर्स में भी ऐसा ही है। और बीकॉम में अगर आपको एडमिशन लेना है तो वहां मैथ्स जरूरी नहीं है, वहां लैंग्वेज और अकाउंट्स होनी जरूरी है आपके पास, और फिर आपके दो डोमेन सब्जेक्ट चल जाएंगे। ये business studies, economics, legal studies, जो भी आपका जनरल पेपर था वो सब हो सकते हैं जो आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़े हैं। तो ये मोटा मोटा मैंने ओवरव्यू दिया है। अब बारी आती है कि भाई अलग अलग कॉलेजेस है, हम नोटिफिकेशन कैसे देखेंगे। भाई मुद्दे वाली बात देखो, देखो डीयू ने जो साइट लॉन्च किया है उसका नाम है admission dot U O D dot A C dot in. इस वाली साइट पे आप जाओगे, आपको एडमिशन का पूरा प्रोसेस मिल जाएगा। कैसे मिलेगा मैं बता रहा हूं। पहली बात तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट रहा हूं क्योंकि ये चीज मैं मिटाने वाला हूं। हमारे पास प्रोसेस इस तरीके की मिटेगी तभी आगे बढ़ेगी राजा, ठीक है।
चलो जी कोई दिक्कत नहीं है, ये रब हो गई। अब तरीका सुन लेना, तरीका क्या होगा। देखो जी, यहां पर जब आप ये साइट खोलोगे दिल्ली यूनिवर्सिटी की, जो मैंने बताया, गूगल पे जाके लॉगिन करोगे तो आपके पास राइट कॉर्नर पे CUET 2023 ऐसे लिखा होगा यूजी। तो एक डॉट में डिटेल लिखा है, दूसरे में इंफॉर्मेशन बुलेटिन है। आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन पे ओके करोगे तो आपके पास इंफॉर्मेशन बुलेटिन खुल जाएगी, समझ रहे हो। ये एनटीए की वेबसाइट पे भी आपको मिल जाएगी, तो ये आपके पास डाउनलोड होनी बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा, इसके अलावा जो डीयू की वेबसाइट पे अवेलेबल है, डीयू ने क्या कर रखा है कि भाई CUET 2023 का जो एंट्रेंस है उसके सब्जेक्ट की तीन कैटेगरी डिवाइड कर दी है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन सी यानी सेक्शन 3 है, इसमें जनरल टेस्ट को रखा है। सेक्शन ए में लैंग्वेजेस को रखा है, उसके भी दो टुकड़े किए हुए हैं, वन ए और वन बी। ये लैंग्वेजेस के नाम है, आपको दिखाई दे रहे होंगे, आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो। सेक्शन 2 में आपके डोमेन सब्जेक्ट है, 27 की कैटेगरी है यहां पर बेसिकली जो लिखी हुई है, ठीक है, 27 है। ये सब्जेक्ट्स मेनली आपको देखने हैं, यानी अगर आपको एडमिशन लेना है तो डोमेन सब्जेक्ट में ये वाला कोई भी आपके पास सब्जेक्ट है तो आप उसको अपना एक मेन सब्जेक्ट काउंट कर सकते हो, यानी उसके मार्क्स आपके CUET के एडमिशन में काउंट हो जाएंगे। उसका आप पेपर दे दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ट्वेल्थ क्लास में अगर आपने पढ़े हैं तो ठीक है, पढ़े हैं तो दे देना। और बाकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर नीचे जाते रहोगे ना तो देखो कौन कौन से कोर्सेज हैं यहाँ पर, इन कोर्सेज के नाम है। लैंग्वेज के कोर्स भी डीयू कराता है, Arabic, Bengali, English, French, German, Hindi, Italian, Persian, Punjabi, Sanskrit, बहुत सारी लैंग्वेज कोर्स भी डीयू करा रहा है। डीयू आपको applied psychology, psychology, economics, geography, Hindi पत्रकारिता, history, humanities and social science, journalism के कोर्सेज भी करा रहा है। इंटीग्रेटेड प्रोग्राम भी करा रहा है जर्नल ईयर का, जर्नलिज्म का 5 साल का होता है, इसकी इंफॉर्मेशन भी आपको मिल जाएगी। Philosophy, political science, social work, sociology, botany, anthropology, chemistry, यानी साइंस वाले कोर्सेज भी बहुत सारे हैं यार, ठीक है। यहाँ पर एक कोर्स मेरे को बड़ा अच्छा लगता है, बीएससी ऑनर्स स्टैटिस्टिक्स, और एक है अपने पास BSc honours maths. Maths honours को ये बीएससी ऑनर्स मैथ्स बोलते हैं, स्टैट्स ऑनर्स को बीएससी ऑनर्स स्टैट्स बोलते हैं, इकोनॉमिक्स ऑनर्स को बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स बोलते हैं। तो पूरा पूरा नाम है, आप ध्यान रखना, ठीक है। उन सबकी लिस्ट दी हुई है और फिर नीचे जाते जाओगे आपको कॉलेजेस की लिस्ट भी मिल जाएगी। ये मैनेजमेंट के कोर्स है, बीकॉम ऑनर्स, बीकॉम, बीएमएस, बीबीई और बीएफआई जो मैंने आपको बताया, ये बड़े अच्छे कॉलेजेस हैं। और हाँ, एक जो मैं आपको बढ़िया बात बताना चाहता हूं, देखो दिल्ली यूनिवर्सिटी में मोर देन 75 कॉलेजेस हैं जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज कराते हैं। उसमें साकेत दिल्ली में एक इलाका है जहां पर लाडो सराय है, एक छोटा सा इलाका साकेत के पास, वहां पर भगत सिंह कॉलेज है, उसके साथ में एक कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज है, बहुत अच्छा कॉलेज है। उस कॉलेज के अंदर दोस्तों <clears throat> बीए वोकेशनल स्टडीज कराई जाती है। वोकेशनल के बहुत सारे कोर्स कराए जाते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, मार्केटिंग मैनेजमेंट में, टूरिज्म के अंदर बहुत सारे, मतलब बहुत अच्छा लगता है लिटरली। स्टूडेंट्स ह्यूमैनिटीज वाले हो, चाहे कॉमर्स वाले हो, चाहे साइंस वाले हो, इन कोर्सेज के लिए भी देख सकते हो। वेब डिजाइनिंग के लिए वोकेशनल कोर्स होता है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए होता है, रिटेल मैनेजमेंट है, हेल्थ केयर मैनेजमेंट है, बैंकिंग ऑपरेशंस है, ठीक है, इसके लिए भी जा सकते हो, ठीक है। तो ये वैरायटी ऑफ कोर्स जो डीयू ऑफर कर रहा है उसके बारे में आपको बता रहा हूं, और बाकी आपके पास पूरी ये लिस्ट होगी, इस लिस्ट को आप डाउनलोड करो। और फिर से आपको ध्यान रहना चाहिए कि आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा अपनी दिल्ली यूनिवर्सिटी के साइट पे। अभी भी आपका कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी है, कोई भी प्रॉब्लम आपको लगती है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप बता सकते हो। हर एक तरीका हम आपको बताएंगे। काउंसलिंग फॉर्म डीयू के आए नहीं है, रिजल्ट के आसपास जब CUET का होगा तब आ जाएंगे। ट्वेल्थ क्लास की जो आप प्रिपरेशन कर रहे हो उसके अंदर खेद मचाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास की तैयारी करोगे, ट्वेल्थ के बेसिस पे ही जो सिलेबस आप पढ़ रहे हो वही CUET का आने वाला है, मेनली डोमेन सब्जेक्ट के अंदर। तो जितना स्ट्रॉन्ग आप अपनी ट्वेल्थ की प्रिपरेशन को रखोगे उतने अच्छे आपके CUET के अंदर नंबर आएंगे, मेरा ये कहना है। तो ट्वेल्थ क्लास की तैयारी के अंदर कोई भी कमी पेशी मत छोड़ना, आपके काम की चीजें बहुत काम में आएगी दोस्तों। तो और ये भी बोल दिया कि किसी भी एज का बंदा इसमें एडमिशन ले सकता है, चाहे उसकी उम्र अठारह साल है, उन्नीस साल है, बीस साल है, पच्चीस साल है, तीस साल है, मैटर नहीं करती। चाहे वो ड्रॉप आउट है, पिछले साल उसको मनपसंद कॉलेज या मनपसंद कोर्स नहीं मिला था, उसको भी एडमिशन मिल सकता है। साइंस वाले बच्चे कॉमर्स में एडमिशन ले सकते हैं और स्ट्रीम इंटरचेंज हो सकती है, लेकिन कॉमर्स और आर्ट्स वाले साइंस में एडमिशन नहीं ले सकते हैं, इस बात को भी ध्यान रखना। तो दोस्तों फिर आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।